हाय दोस्तों, मैं हूं आपके साथ यास्मीन। Bollywood एक्ट्रेस Deepika Padukone की जब भी कोई फिल्म रिलीज होने वाली होती है तो कोई नया विवाद सामने आ जाता है। अब उनकी फिल्म छपाक रिलीज के लिए तैयार है और ठीक दो दिन पहले एक बड़ा विवाद सामने आकर खड़ा है। जेएनयू हिंसा और ऐसे कई मुद्दे के बीच Bollywood के कई सितारे प्रोटेस्ट करते नजर आए। वहीं अब Deepika Padukone के जेएनयू में 10 मिनट के साइलेंट प्रोटेस्ट ने उनकी फिल्म छपाक को सोशल मीडिया पर ट्रेंड मिला दिया है। वहीं अब हर किसी के दिमाग में ये सवाल उठता है कि क्या सच में Deepika Padukone ने जेएनयू में केवल पब्लिसिटी के लिए एंट्री की थी, क्योंकि हर बार ही Deepika Padukone की फिल्म रिलीज से पहले ऐसे ही किसी विवाद की शुरुआत हो जाती है। वहीं चलिए इस रिपोर्ट में बताते हैं आपको Deepika Padukone के ऐसे ही विवादों के बारे में। Number one, Cocktail. इस फिल्म में Deepika Padukone ने एक बोल्ड लड़की वेरोनिका का किरदार निभाया था। इस फिल्म में दीपिका के बोल्ड ड्रेस और क्लीवेज को लेकर विवाद बना था। फिल्म में दीपिका के साथ सैफ अली खान और डियाना पेंटी भी इंपॉर्टेंट रोल में नजर आए थे। ये फिल्म न सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई थी, बल्कि दीपिका के करियर के लिए भी ये फिल्म गेम चेंजर साबित हुई थी। नंबर टू, Goliyon Ki Rasleela Ram-Leela. संजय लीला भंसाली की इस फिल्म का नाम पहले रामलीला था। इस नाम को लेकर काफी विरोध हुआ था क्योंकि ये लोगों की धार्मिक भावनाओं से जुड़ा मामला था, जिसके चलते फिल्म का नाम बदलकर Goliyon Ki Rasleela Ram-Leela किया गया। इस फिल्म के चलते भी Deepika Padukone का नाम विवादों में आ गया था। बता दें कि ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। साथ ही इस फिल्म के लिए दीपिका को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला था। Number three, Bajirao Mastani. Film Bajirao Mastani में ऐतिहासिक पात्र पेशवा बाजीराव और मस्तानी की प्रेम कहानी को दिखाया गया है। इस फिल्म को लेकर Bajirao Mastani के वंशजों ने इतिहास से छेड़छाड़ को लेकर विरोध जताया था। इस फिल्म के चलते भी दीपिका का नाम विवादों में आ गया था। संजय लीला भंसाली के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। नंबर फोर, Padmaavat. 2018 में आई सुपरहिट फिल्म Padmaavat को लेकर भी यही विवाद सामने आया था। इस फिल्म पर करनी सेना ने इतिहास से छेड़छाड़ करने का आरोप लगाया था। इस फिल्म का इतना विरोध हुआ था कि लोगों ने Deepika Padukone, रणवीर सिंह और संजय लीला भंसाली को मारने तक की धमकी दे डाली थी। हालांकि तमाम विवादों के बावजूद रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कलेक्शन किया था और फिल्म ने भारत में लगभग 300 करोड़ और वर्ल्ड वाइड 585 करोड़ रुपए की कमाई की थी। तो देखा आपने दोस्तों, जब जब दीपिका की कोई भी बड़ी फिल्म रिलीज होती है उसी के साथ उनका नाम विवादों से भी जुड़ जाता है। साथ ही उनकी जिन जिन फिल्मों पर विवाद होता है वो बॉक्स ऑफिस पर भी करोड़ों की कमाई करती है। वैसे आपकी इस पर क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
दोनों को बहुत बहुत बधाई एक बहादुर लड़की की जिसने न केवल you know survivor या फाइटर होने के बाद बल्कि पूरे देश को नॉर्मल कैटेगरी में बहुत ज़्यादा प्रेरणा दी थी। हम सब uh, उसके गवाह थे, हम लोगों ने कवर किया था उस वक्त को। और जब मैंने पर्दे पर दीपिका को देखा तो मुझे लगा मैं लक्ष्मी को देख रही हूँ और मैं अपने आप को रोक नहीं पाई। स्पेशली दो तीन सीन्स में सिर्फ हाइट का फर्क था और ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। लुक एस्थेटिक से बना लेते हैं मगर एक एक्सप्रेशन, एक पर्सनैलिटी बहुत बड़ी बात है। मेरे साथ लक्ष्मी के किरदार की बहुत सारी चीज़ें मेरी ज़िंदगी में आ गई हैं। आपने लक्ष्मी को जिया है, मालती जो आपकी मालती है, लक्ष्मी और मालती की कौन सी चीज़ है जो ज़िंदगी भर जिसने आपको बदल दिया ज़िंदगी भर के लिए और वो आपके साथ रहेगी?
Um, I think जैसे मैंने uh, uh, पहले बोला था कि I think it's her spirit, it's her, I am sure you've met her also, but it's how easy she is with everything. And um, there is an ease, there is joy, there is um, attitude, there is um, uh, all of the, all of those things. I can't, uh, correct me if I'm wrong, but it's, I, I have never met somebody like her. She's unique. She's really unique. And again, not with sympathy, not with what has happened, but what she's made of, of, of the incident, what she's made of her life after that. I am yet to come across someone as entertaining, as engaging. Um, she's unique. She's really unique. And she's really one of my most favorite people. I can sit and talk to her for hours. Uh, she's always full of stories, always full of anecdotes, um, which also you'll see in the film. You know, you'll, you'll see her entire um, uh, personality. It's not one-dimensional. There's just so much to her, uh, to her life. And, uh, you know, there's many, many things to take away from. I think every character in every film teaches you something. Um, uh, मैं ऐसे नहीं कह सकती हूँ कि मैंने ये एक चीज़ सीखा है या मैं ये एक चीज़ मैं लेके जाऊँगी, but I think overall films impact you, characters impact you, and um, um, yeah.
I think the biggest thing here is that the one thing you will not see about the one thing that Malti is not is a bichari.
Deepika, here. Okay, we have.
That's the biggest thing. Yeah.
Okay, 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 guys. I'm going to take it. Let I'm going to let you all take a few questions. Let's just start with the gen, with the guy there.
I don't know. I really don't know.
Hello hello.
He's not seen. Y'all are the first people to see it. I have we posted it already?
No. So I,
Abhi, Abhi, as we speak. So I'm talking to you before I talk to him, by the way.
आप अपना reaction देना चाहते हैं दे सकते हैं, नहीं तो I'm going to move to the next question.
Deepika,
The lady here.
Deepika, Justin, uh, hello.
Deepika और पूरी टीम से मेरा सवाल है सर यहाँ पर।
Excuse me, just one minute, one minute, guys. The lady here.
Ma'am, ये प्लेटफॉर्म नहीं है उस चीज़ पे कमेंट करने का कि प्रियंका रेड्डी के साथ जो हुआ और उसके बाद जो हुआ वो सही है कि नहीं है। We will not answer that here because those are our personal ideologies. This is not the place for that.
Uh,
होते हैं मैम, स्पेशल कोर्ट्स भी बनते हैं। अ, निर्भया केस के लिए भी स्पेशल कोर्ट बना था, but the judiciary the way it is in our country has its own process और उसके ऊपर कमेंट करने की जगह हमारी नहीं है।
अ, दीपिका और पूरी टीम से मेरा
Deepika,
Okay, so we're going to now, okay, I'm going to now, guys, hang on.
सवाल है sir. sir,
I'm going to pick someone who hasn't had a chance. So th- there's a lady sitting there, yeah.
We have no idea because we've literally just launched it now as you... Oh, when she saw me, sorry, sorry. When she saw me, she felt like she was seeing herself in the mirror. Um, making mein shayad aap log dekhenge, I, I'm sure we'll put that out at some point. Um, I felt like I was looking at myself and she felt like she was looking at herself. Um,
Which is a fabulous thing if you ask me.
Uh, sir पूरी T-
and I was, I, I was actually that I was the most nervous on that day. This is the first time I'm playing a character that's alive, that's real, that's tangible, that I can sit with, talk to. Uh, there's no historic reference. Um, and that's a big responsibility. So when she came on set, I think she came on the second day of, uh, on the first day, correct. And, um, Meghna was like, Lakshmi's coming, Lakshmi's coming. I'm like, okay, where is she? Where is she? I've never been so nervous. But, um, She walked in and she just, she just, she was just glowing and she was happy, and um, you'll see all of it when the making comes out. And there's no better validation for an actor than that. When you're playing a real life character and the person is in front of you and says, I feel like I'm seeing myself as an actor, there's no better and bigger validation than that.
Deepika, Justin here from PTI.
Uh, पूरी टीम से मेरा सवाल है।
Um,
यार।
We have a plan. It will unfold slowly. Watch this space.
uh,
<laughs>
Okay, I'm going to now, I'm going to now let the gentleman there take a question.
Deepika, Justin here. Deepika, Justin.
No, he threw a tantrum, was all pricey, made me chase him.
He was like, if you don't pay me my money, I won't do it.
Sir, there was no reason for me to not associate myself with this.